आप यदि ऑनलाइन से बोया माइक ख़रीदने वाले हैं या ख़रीद चुके हैं तो उसको पहले पहचान लेना ज़रूरी है कि आपके पास जो बोया माइक है वो ओरिजिनल बोया माइक है या नहीं है, या जो बोया माइक ख़रीदने वाले हैं वो बोया माइक ओरिजिनल आएगा कि नहीं आएगा। आप जब भी ऑनलाइन बोया माइक ख़रीदते हैं तो वहाँ से 80% चांस रहता है कि आपके पास जो भी बोया माइक आएगा वो डुप्लीकेट बोया माइक रहता है। क्योंकि मैं भी आज से कुछ दिनों पहले एक बोया माइक Flipkart से मंगाया था जो कि डुप्लीकेट निकल गया, Amazon से भी मंगाया था वो भी डुप्लीकेट निकल गया। फिर अभी कुछ समय पहले मैंने ओरिजिनल बोया माइक परचेस किया हूँ जो कि अभी ये बोया माइक पूरी तरह से ओरिजिनल है। तो मैं इस वीडियो में आपको ये सारे तरीके बताऊंगा कि किस तरह से आप अपने भी बोया माइक को चेक कर सकते हैं कि वह डुप्लीकेट है या ओरिजिनल है। तो बोया माइक पहचानने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। मैं हूं राजन प्रसाद, स्वागत है आपका technicalsirji यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में मैं आपको ऐसे पांच डिफरेंट बताऊंगा जिसके मदद से आप अपने ओरिजिनल बोया माइक एवं डुप्लीकेट बोया माइक को बहुत ही आसानी तरीके से पहचान सकते हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। तो बोया माइक पहचानने का जो पहला तरीका है वो यही है कि आपको यहाँ पे देखिए जो बोया माइक में, जो डुप्लीकेट बोया माइक में देखिए आपको यहाँ पे छोटा सा डॉट करके आर दिख रहा होगा, ठीक है। ये डुप्लीकेट बोया माइक में रहता है, जबकि ओरिजिनल वाले बोया माइक में देखिए यहाँ पे कुछ नहीं रहता, ये पूरा आपको क्लीन नज़र आएगा। तो ये पहला ही डिफरेंट है, आपको डब्बा के ऊपर से ही इस डिफरेंट को आपको पहचान लेना होगा। और जो दूसरा डिफरेंट है, आपको देखिए यहाँ पे जो बार कोड दिख रहा है, यहाँ पे डुप्लीकेट में आपको स्क्रैच करने के लिए मिलेगा। आप यहाँ पे स्क्रैच कीजिएगा तो आपको ये दिखेगा। और आप इस बोया माइक को जैसे और आप इस बार और आप इस बार कोड को जैसे स्कैन कीजिएगा तो यहाँ पे आपको फेक वेबसाइट पे लेके जाएगा और वहाँ पे आपको ये दिखाएगा कि ये बोया माइक ओरिजिनल है। जबकि ओरिजिनल वाले बोया माइक में यहाँ पे आपको ऊपर में ही बार कोड नज़र नहीं आएगा। यहाँ पे आपको देखिए ये छोटा सा दिख रहा है, यहाँ से आपको उखाड़ना होगा इस चीज़ को। देखिए इसके नीचे आपका बार कोड रहता है, ये देखिए, और इसका नीचे ही आपको सिक्योरिटी कोड दिया रहता है। और आप इसको जैसे स्कैन कीजिएगा तो ये बोया माइक के ओरिजिनल वेबसाइट पर लेके जाएगा और वहाँ पर आपको देखिए इस तरह से आपका ओरिजिनल नज़र आएगा। और ये आपको यहाँ पर बता देगा कि आपका जो प्रोडक्ट है वो पूरे तरीके से ओरिजिनल है। तो आप ये दोनों तरीके को बॉक्स बिना खोले ही आप पहचान सकते हैं कि आपका बोया माइक ओरिजिनल है या डुप्लीकेट है। तो जो तीसरा तरीका है वो यही है कि आपको जो बोया माइक का जो कवर दिया रहेगा उसी से आप पहचान सकते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए ये बोया माइक का जो फेक है वो कवर है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए इसका लुक किस तरह से आपको दिखने में लगेगा। और जबकि ओरिजिनल बोया माइक में आपको इसका लुक ही देखने में बहुत ही ब्रांडेड नज़र आएगा। और इस बोया माइक को आप देख लीजिए इस तरह से आपको कुछ दिखने में नज़र आएगा। ये ओरिजिनल वाला बोया माइक है।
और जो चौथा तरीका है वो बोया माइक में आप इस तरह से पहचान सकते हैं कि इसका जो बिल रहता है, वारंटी कार्ड का जो बिल, आपको वहाँ पे ये सिंगल पेज में ही आपको मिलेगा डुप्लीकेट वाले में, ठीक है। और यहाँ पे आपको देख लीजिए इस तरह से रहेगा। और जबकि ओरिजिनल वाले में आपका जो गारंटी कार्ड का जो बिल रहेगा वो आप देख लीजिए यहाँ पे डबल रहेगा। तो आप इस तरह से, इस तरीके से भी आप इसको पहचान सकते हैं। देख लीजिए ये कुछ आपको इस प्रकार से दिखेगा। तो अब मैं जो आपको बताने वाला हूँ पांचवा एवं लास्ट तरीका है। तो इसमें आपको सभी चीज़ बराबर दिए जाते हैं, सभी चीज़, ठीक है। और यहाँ पे जो आपको सामान वगैरह देता है वो सभी चीज़ आपका इसी तरीके से रहता है, यहाँ पे आप देख लीजिए। और यहाँ पे जो अंतर है वो आपको यही मैं दिखाना चाहता हूँ कि देखिए ये जो यहाँ पे इसका जो मशीन दिया हुआ है, यहाँ पे ये बोया माइक लिखा रहता है और यहाँ पे इसका बारकोड दिया नहीं रहता है। देखिए यहाँ पे एक बारकोड दिया रहता है ओरिजिनल वाले में, जबकि डुप्लीकेट वाले में यहाँ पे बारकोड आपको दिखने के लिए नहीं मिलेगा। और देख लीजिए ये ओरिजिनल वाला बोया माइक है, यहाँ पे आपको देखिए मैं आपको बारकोड दिखाता हूँ। देखिए ये इस जगह पे आपको बारकोड अवेलेबल है, यही बारकोड आपका दर्शाता है कि ये ओरिजिनल बोया माइक है। और आपको सभी चीज़ सेम दिया जाता है और इसका जो तार का क्वालिटी रहता है वो काफ़ी अच्छा रहता है डुप्लीकेट वाले से। और यहाँ पे जो सामान रहते हैं वो सभी सामान सेम तरीके से रहते हैं, इस तरीके से देख लीजिए ओरिजिनल वाले में रहता है। तो यही तरीके हैं, आप अपने बोया माइक को पहचान सकते हैं कि आपका जो बोया माइक है वो ओरिजिनल है या डुप्लीकेट है। तो मैं जो बोया माइक ख़रीदा हूँ वो Amazon से मैंने ख़रीदा हूँ, तो मैं आपको Amazon में पहले दिखा देता हूँ। देख लीजिए ये यही प्रोडक्ट है और इसका आप दाम मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए नौ सौ उन्नीस रुपये का बोया माइक है, लेकिन मैंने बहुत ही कम दाम में इस बोया माइक को ख़रीदा हूँ। आपको यहाँ पे बिल मैं दिखा देता हूँ व्यू टू डिटेल्स पे आके। तो यहाँ पे देखिए छः सौ उन्नीस रुपया में मैंने कम पैसे में इसको ख़रीद लिया हूँ। यदि आप भी इसी तरीके से कम पैसा में ख़रीदना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कीजिए, मैं आपको बताऊंगा कि Amazon से किस तरीके से आप कम पैसे में किसी भी प्रोडक्ट को ख़रीद सकते हैं। और आपने यदि अभी तक बोया माइक परचेस नहीं किया तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाके बोया माइक को, ओरिजिनल बोया माइक को आप परचेस कर सकते हैं। तो आशा है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियो आप लोग के लिए लाते रहता हूँ।